Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे AADHAAR CARD के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि हमें AADHAAR CARD को अपडेट करने के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं। हमें ये नहीं पता कि जो ज़ीरो से पाँच साल के बच्चे के लिए जैसे AADHAAR CARD बनते हैं उनके लिए कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, या उससे जो पाँच साल के बाद बनते हैं उनके लिए कौन सा चाहिए होगा, या फिर जो उनके जो अपडेट करने होते हैं जैसे आपके रेजिडेंट प्रूफ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, आपके डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए कौन सा चाहिए होगा, आपके रिलेशनशिप स्टेटस के लिए कौन सा चाहिए होगा, या फिर आपके आइडेंटिटी के लिए। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो AADHAAR CARD वालों ने, जैसे आपको पता है, इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है यू आई डी आई, इन्होंने एक जो है डॉक्यूमेंट की लिस्ट जारी की है जिसमें आपको पता लग जाएगा कि आपको कौन सा डॉक्यूमेंट जो है वो अलाउड है और कौन सा डॉक्यूमेंट अलाउड नहीं है। तो आज हम उसके बारे में ही बात करेंगे। जैसे यहाँ पे आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, यहाँ पे इन्होंने दे रखी है लिस्ट ऑफ Supporting documents की। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको जो एक पेज सामने ओपन हो जाएगा। तो ये जो नोटिफिकेशन है, ये जो इन्होंने लिस्ट जारी की है, ये छब्बीस जनवरी दो हज़ार तेईस को की है। तो यहाँ पे इन्होंने बता रखी है पहले list of acceptable supporting document, यानी कौन से जो डॉक्यूमेंट है Supporting documents चाहिए होंगे आधार एनरोलमेंट के लिए जो जीरो से पाँच साल तक के बच्चे हैं। फर्स्ट इन्होंने दे रखी है head of the family based enrolment, तो यानी कोई भी ऐसा family head of the family मतलब फैमिली में है उनके बेस पे। यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट, जो यहाँ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट की लिस्ट बता रखी है, ये जो डॉक्यूमेंट है एप्लीकेशन की डेट तक वैलिड होना चाहिए। जब भी आप अपना एप्लीकेशन वगैरह सबमिट करवा रहे हैं ये वैलिड होना चाहिए। और यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं यानी प्रूफ ऑफ आपके रिलेशनशिप के लिए एंड यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के लिए। जैसे फर्स्ट इन्होंने बता रखे जो जीरो से पाँच साल तक के बच्चे हैं उनका बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, वो आपका जो है प्रूफ ऑफ यहाँ पे रिलेशनशिप शो कर देगा एंड यहाँ पे उसकी जो है डेट ऑफ बर्थ तो वो शो हो ही जाएगी। Then यहाँ पे बता रखे हैं पासपोर्ट वगैरह, इसमें आपकी जो है यहाँ पे रेजिडेंस, यहाँ पे रिलेशनशिप प्रूफ हो जाएगा और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के लिए ये नहीं है। जहाँ पे क्रॉस लगा हुआ है मतलब वो not allowed है और जहाँ पे टिक लगा हुआ है वो अलाउड है। Then यहाँ पे बता रखे कि नेपाल एंड भूटान में के पासपोर्ट, यानी, अ, नेपाल और भूटान के नेशनल इनके सो अगर उनके पास पासपोर्ट अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट बता रखे हैं। ये जो आपके प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप के लिए मतलब आपके यूज कर सकते हैं, उस पर बच्चे का नाम होना चाहिए और हेड ऑफ द फैमिली का नेम होना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि जो आपका प्रूफ ऑफ रिलेशनशिप होगा उस पर चाइल्ड का नेम और जो हेड ऑफ द फैमिली है उसका नेम होना चाहिए और जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उस पर name and date of birth जरूर होनी चाहिए। Then यहाँ पे इन्होंने बता रखे है डॉक्यूमेंट बेस्ड यहाँ पे एनरोलमेंट, यहाँ पे आप चेक कर लेंगे तो यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि सर्टिफाइड इशूड ऑन यू, इसकी वेबसाइट स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट, यहाँ पे दोनों ही टिक बता रखे हैं यानी अलाउड है। यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखे हैं कि जिसके आगे टिक है वो अलाउड है और जिसके आगे नहीं है वो not allowed है। Head of the family based enrolment is mandatory, वो जरूरी है। यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि कोई भी फैमिली का जैसे, अ, पेरेंट्स में से कोई भी जो है वो हेड ऑफ द फैमिली बन सकता है। यहाँ पे बता रहे उनके पास एक वैलिड AADHAAR CARD होना चाहिए head of the family based enrolment करवाने के लिए, वो आपको वहाँ पे लेके जाना होगा, वही इन्होंने यहाँ पे बता रखा है। Then यहाँ पे बता रखा है कि जब भी आपको यहाँ पे जाना होगा आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाने होंगे और आपको फोटोकॉपी रिक्वायर्ड नहीं है, आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो स्कैन किए जाएंगे और आपको जब वापस कर दिए जाएंगे। Then ये बता रखिए जो यहाँ पे पाँच साल तक के ऊपर के हैं उनके लिए Supporting documents बता रखे हैं आपके आधार एनरोलमेंट के लिए। यहाँ पे इन्होंने बता रखे जैसे आपका इंडियन पासपोर्ट है, ये आपका है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए, यहाँ पे टिक लगा रखे हैं, यानी ये इसके लिए यूज कर सकते हैं। आपके यहाँ पे एड्रेस प्रूफ के लिए वैलिड एंड यहाँ पे आपके रिलेशनशिप प्रूफ के लिए वैलिड एंड यहाँ पे आपके डेट ऑफ बर्थ के लिए वैलिड है। तो ये यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि आपका पैन कार्ड है वो जस्ट यहाँ पे आपके आइडेंटिटी प्रूफ के लिए वैलिड है। आपका राशन कार्ड है वो यहाँ पे आपके डेट ऑफ बर्थ के लिए वैलिड नहीं है, बाकी सभी प्रूफ के लिए वैलिड है। और यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा है अगर आप डेट ऑफ बर्थ के लिए करें तो जो डॉक्यूमेंट है उस पर name and date of birth होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे आपका प्रूफ ऑफ रेजिडेंट है तो यहाँ पे उस पर एप्लीकेंट का name and head of the family name होना चाहिए। एड्रेस प्रूफ है तो कैंडिडेट का नेम जो भी है वहाँ पे उसका नेम और उनका इंडियन एड्रेस होना चाहिए। यहाँ पे बता रखिए आपका आइडेंटिटी प्रूफ है तो आपका कैंडिडेट यानी नेम होना चाहिए और उसके अलावा यहाँ पे प्रूफ होना चाहिए। यहाँ पे ऐसे इन्होंने बता रखे हैं वोटर आइडेंटिटी प्रूफ ये किस किस के लिए वैलिड है, ये आइडेंटिटी प्रूफ के लिए, एड्रेस प्रूफ के लिए, बाकी किस चीज़ के लिए नहीं है। ड्राइविंग लाइसेंस वो जस्ट आपके आइडेंटिटी प्रूफ के लिए वैलिड है। Then यहाँ पे इन्होंने बता रखे कि कौन कौन सा रहेगा वो आपने यहाँ पे चेक करते रहना है। मैरिज सर्टिफिकेट वो जस्ट आपके रिलेशनशिप प्रूफ के लिए कि हाँ आप उसमें अपडेट करते हैं। एस सी एस टी का सर्टिफिकेट हो गया आपका, ये आपके डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए यहाँ पे इन्होंने बता रखे ये आपका जो डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए वैलिड नहीं है, बाकी सभी के लिए वैलिड है। मार्कशीट इन्होंने बता रखी है, तो यहाँ पे इन्होंने बता रखी है मार्कशीट ये किस किस के लिए, जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि मार्कशीट जो आपकी है वो यहाँ पे इस प्रूफ के लिए वैलिड नहीं है, यानी उस पर आपका एड्रेस नहीं होगा, बाकी सभी के लिए वैलिड है। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है आपका जो एस सी एस टी या ओबीसी सर्टिफिकेट है वो आपके डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए वैलिड नहीं है, बाकी सभी के लिए है। यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि कौन कौन सा रहेगा, यहाँ पे आपने देख लेना कौन कौन सी लिस्ट है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे वाटर बिल आपका किस चीज़ के लिए वैलिड है वो आपके यहाँ पे इन्होंने बता रखा है एड्रेस प्रूफ के लिए वैलिड है, बाकी किस चीज़ के लिए नहीं है। यहाँ पे जो आपका लैंडलाइन बिल है वो आपके एड्रेस प्रूफ के लिए वैलिड है। यहाँ से आपके चेक करते रहना है कि कौन कौन सा रहेगा। यहाँ पे जैसे इन्होंने बता रखा है कि बर्थ सर्टिफिकेट किस किस चीज़ के लिए वो आपने यहाँ से चेक कर लेना, फैमिली या फिर कोई भी पेंशनर आईडी वो आप यहाँ से पूरी की पूरी आपको डिटेल्स मिल जाएंगी कि क्या क्या रहेगा। Then यहाँ पे नेक्स्ट आप आ जाएंगे, यहाँ पे ना दे रखा है list of accepting supporting document. अगर आप अपना AADHAAR CARD update करवाना चाहते हैं सभी ग्रुप के लिए कि आप अपना AADHAAR CARD में कोई भी चेंजेस करना चाह करवाना चाहते हैं, जैसे आप अपना एड्रेस करवाना चाहते हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ है, तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे चाहिए सकते हैं। जैसे यहाँ पे इन्होंने इंडियन पासपोर्ट बताया था, ये सभी चीज़ के लिए यूज हो सकता है। ड्राइविंग लाइसेंस इन्होंने बता रखा है, ये जस्ट आपका यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए यूज होगा। किसान फोटो को भी जस्ट आपके यहाँ पे आइडेंटिटी एंड यहाँ पे आपके एड्रेस प्रूफ के लिए यूज होगी। यहाँ से आपको मिल जाएगा स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, ये आपका जस्ट यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ के लिए यूज होगा। मार्कशीट किस किस के लिए होगी, ये आपके एड्रेस प्रूफ के अलावा बाकी सभी के लिए रहेगी। यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा है। और यहाँ से चेक कर लेना ट्रांसजेंडर आईडी या फिर बैंक आपकी स्टेटमेंट वगैरह, इलेक्ट्रिसिटी बिल किस चीज़ के लिए वैलिड है वो जस्ट आपके एड्रेस प्रूफ के लिए, वाटर बिल ये आप अगर अपना एड्रेस वगैरह वहाँ पे अपडेट करवाना चाहते हैं तो वहाँ पे आपका जो ये वाटर बिल आप वहाँ पे जमा करा सकते हैं। बट उसमें यहाँ पे ना स्पेशली बताया हुआ है कि कैंडिडेट जो भी इसके लिए मतलब अपना नेम वगैरह चेंजेस उसमें एड्रेस वगैरह चेंज करवाना चाह रहा है उनका नेम और इंडियन एड्रेस जरूर होना चाहिए। ऐसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि आपका वाटर बिल हो गया, ये हो गया, गैस कनेक्शन या फिर फैमिली या पेंशनर आईडी, ये सारे सेल्फ डिक्लेरेशन यहाँ पे इसके एंड में इन्होंने फॉर्म दिया हुआ, वो भी भर के जमा करवा सकते हैं। उससे आपका यहाँ पे रिलेशनशिप वगैरह शो हो जाएगा। और यहाँ पे और भी लिस्ट इन्होंने दे रखी है, आप यहाँ से जाके चेक कर सकते हैं कि अगर आपने जीरो से पाँच साल तक के बच्चे का अपना AADHAAR CARD वगैरह बनवाना है तो उसके लिए कौन सा चाहिए होगा, अगर पाँच साल से ऊपर के बनवाना है तो उसके लिए कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए होगा। अगर आपने अपना AADHAAR CARD update कराना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ अपडेट करवानी है, या फिर आपने अपना कोई भी उसमें रिलेशनशिप वगैरह जैसे आफ्टर मैरिड आप चेंज आफ्टर मैरिज आप चेंज करना चाह रहे हैं तो आपको कौन सा चाहिए होगा, वो सारे प्रूफ यहाँ पे इन्होंने लिस्ट बता रखी है। जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है अगर आप प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए करा रहे हैं तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट है उस पर नेम और जो आपके रेजिडेंट के फोटोग्राफ है वो जरूर होनी चाहिए, यानी जो भी उसके लिए करा रहा है उसका फोटोग्राफ होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे एड्रेस के लिए करवा रहे हैं तो उस पर नेम रेजिडेंट का उसका इंडियन एड्रेस होना चाहिए। अगर यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी करवा रहे हैं तो उसका नेम, फोटोग्राफ एंड रेजिडेंट का एड्रेस होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ करवा रहे हैं तो उस पर name and date of birth होनी चाहिए। ये सारे प्रूफ यहाँ पे उन्होंने बता रखे हैं कि कौन कौन से रहेंगे। देन यहाँ पे लिखे कि जब भी आप अपने एनरोलमेंट या फिर अपना आधार अपडेट करवाने के लिए आने हैं तो आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने होंगे, आपको कोई भी फोटोकॉपी नहीं लेके आनी है, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को ही वहीं पे स्कैन किया जाएगा और आपको जो है वहाँ पे वापस दे दिया जाएगा। देन ये इन्होंने सेल्फ डिक्लेरेशन बता रखे है कि हाँ from the head of the family for sharing address, आप अपना एड्रेस अगर किसी शेयर तो ये आप फॉर्म भर के वहाँ पे जमा करवा सकते हैं। ये इन्होंने बता रखा है अगर आप आधार अपने एड्रेस प्रूफ के लिए अपना आधार वगैरह अपडेट करवाना चाह रहे हैं तो आपको ये भरना पड़ेगा। यहाँ पे इन्होंने इसका स्पेसिमेन बता के आपको एग्जाम्पल भी दे रखे कि क्या क्या रहेगा, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा। यहाँ पे इन्होंने पूरी डिटेल्स वगैरह बता रखी है, तो आप यहाँ से जाके चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो आपको चाहिए होंगे।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी Official site पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।